दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि HTML में आप comments कैसे डाल सकते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि comments आखिर होते क्या हैं। कोई भी ऐसी चीज़ जो आप अपनी याद दहानी के लिए, अपनी रिमेम्बरेंस के लिए लिखते हैं, उसे comments कहा जाता है। जैसे कि आप Code लिख रहे हैं, आपने यहाँ पर कोई लाइन लिख दी, this is my heading, अपनी याद दहानी के लिए। जब आप इसको ब्राउज़र में चलाएंगे तो ब्राउज़र इसको शो कर देगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये सिर्फ आप ही के comments हों और ब्राउज़र इसको रीड ना करे, आप ये आसानी से अचीव कर सकते हैं। इसका tag होगा less than, exclamation mark, dash dash, dash dash और ग्रेटर देन साइन। इसके बीच में आप जो भी चीज़ लिखेंगे वो आपका कमेंट हो जाएगा। ब्राउज़र इसको अपने ब्राउज़र में शो नहीं करेगा। जैसा कि मैं यहाँ लिख देता हूँ this is my heading, यहाँ पर मैं एक और कमेंट डिफाइन कर देता हूँ, this is my first paragraph. यहाँ पर मैं एक और कमेंट डिफाइन कर देता हूँ, this is my second paragraph. इस तरीके से। अब आपने देखा, आपने तीन comments डिफाइन कर लिए। अब मैं इसको ब्राउज़र में खोल के टेस्ट करता हूँ। मैंने रिफ्रेश किया और आपने देखा मेरे comments यहाँ पर शो नहीं हुए। Comments के बहुत से फ़ायदे हैं। इससे आपको का Code बहुत रीडेबल हो जाता है, आपकी डीबगिंग आसानी से हो सकती है। अगर आप कुछ अरसे बाद अपना Code खोलें तो आप बहुत सी चीज़ें Code में भूल चुके होंगे कि कौन सी चीज़ आपने क्यों लिखी। आप अपने comments में डिफाइन कर सकते हैं कि मैंने ये सेंटर इसलिए लिखा कि टेक्स्ट मेरा बीच में आ जाए ब्राउज़र के। तो आप ये सब चीज़ें अपनी याद दहानी के लिए, अपनी रिमेम्बरेंस के लिए comments में लिख सकते हैं। और एक और फ़ायदा भी है, आपने अपना Code लिख दिया, अब कोई न्यू डेवलपर आया, वो आपका Code देखेगा तो comments के थ्रू उसको आपका Code पढ़ने में और आसानी होगी। तो जब भी आप Code करें, लाजमी अपनी कोडिंग में comments का इस्तेमाल ज़रूर करें। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।